मध्यप्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री और भारतिय जंता पार्टी के दिगज नेता शिवराद सिंग चोहान ने बेटियों को बचाने के लिए गैर राजमीतिक आंदोलन करने का शुरुआत की है हाली में सूबे में हुए दुशकर्म और हत्या की घटनाओं के बाद शिवराद सिंग चोहान ने शनीवार को इसका एलान किया है उन्होंने कहा कि जल्दी वो इसके लिए एक गैर राजमीतिक आलंदोलन शुरू करेंगे आपको बता दें कि हाली में मध्यप्रदेश की राजनीटी भोपाल में नाबालिक बच्ची से दुशकर्म के बाद हत्या कर दी गई इस घटना को लेकर राजनीटी गर्मा गई है और इस तरह की घटनाओं को कैसे रोका जाए इस पर मन्थन के लिए भोपाल में शनीवार को बैठक रखी गई इस बैठक में तै कि आगया कि भोपाल में हर महले महले समीती बनाई जाएगी शिवराद सिंग्ने इस दौरान बयान दिया कि वह जिस दिन भी भॉपाल में रहेंगे एक महले में जरूर जाएगे इसकी साथ ही शिवराद सिंग चहान ने राजधानी भुपाल में चल रहे हुका लाउंज बंद कराने के भीदिये जोर दिया है उन्होंने कहा कि दरिंदों को जल्द फांसी पर लटकाने के लिए भारत ने मुख्य नयमूर्थी को भुपाल से एक लाख पोस्ट कार्ड लिखे जाएंगे जो साथ जुलाई को सिप्रीम बेटियों को बचाने के लिए मुहला समीती बनाने का सुझाव भी शिवराद सिंग ने दिया उन्होंने कहा कि ये समीतियां बेटियों से चर्शा करें और उनसे पूछे कि कोई परेशान तो नहीं कर रहा समीतियां खुद भी अपने स्तर पर नज़र रखे इसके अलावा और अलोक शर्मा ने हुकका लाउंज बंद कराने का अल्टिमेटम दिया और कहा कि 24 घंटे में हुकका लाउंज को स्वेक्षा से बंद किया जाए तो जनता खुद हुकका लाउंज बंद कर देगी